नमस्कार, आप सभी दर्शकों का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel AAS horticulture and nature में। जैसे कि हमारे वीडियोज में हम आपके लिए लेकर आते हैं अलग अलग पेड़ पौधों के बारे में, खेती किसानी के बारे में जानकारी। और आज हम आपको ऐसे ही एक चीज़ से परिचित कराएंगे। जी हाँ, अदरक, जिसे हम जिंजर कहते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं हमने जो लगा रखे हैं यह है अदरक। तो ये अदरक की बहुतायत में भारतवर्ष में खेती भी करी जाती है और अदरक को हर मसाले में प्रयोग किया जाता है। उसी प्रकार बहुत सारी औषधियों में अदरक का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि सभी जानते हैं, अदरक त्रिदोष नाशक होता है, जिसमें वात, पित्त, कफ तीनों बीमारियां नष्ट। तो जैसे कि हमने आपको बताया, लेकिन जैसे कि ये जो अदरक की जो हम फसल लेते हैं, तो यह प्राकृतिक अदरक का एक संस्करण जो है, हमने जो खेती किसानी के लिए जिसको पैदावार के हिसाब से या उसके और अलग अलग गुणधर्म या टेस्ट के लिए जिसको हम ये करें विकसित, लेकिन जो अदरक हमारे साथ या हमारे खेती किसानी के लिए हमने जो लाए थे वो एक्चुअल प्रकृति से आया था, जिसे प्रकृति में जो अदरक होता है, जिसे हम आज भी जंगली अदरक के नाम से पहचानते हैं। तो हमारा जो आज का वीडियो है, विशेषकर हम आपको जंगली अदरक के लिए ये वीडियो तैयार करे थे, पर आपको शुरुआती दौर में हमने इसलिए इसमें अदरक का एक परिचय कराए कि आपको अदरक का पौधा कैसा है वो आप सभी तो जानते हैं या कोई लोग नहीं भी जानते हैं, लेकिन खाते तो सभी लोग हैं जहाँ तक भारतवर्ष में। तो अभी आप यहाँ जो देख रहे हैं यह है दोस्तों जंगली अदरक। जी हाँ, इसे आप भली भांति देख लीजिए, सेम अदरक के जैसे ही पत्ते हैं और ये थोड़ा सा ऊंचा आया है, जबकि वो पीछे लगाया था हमने वो खाने वाला अदरक जो हमारे हम जिसकी खेती किसानी करते हैं। लेकिन यह जो देख रहे हैं यह है जंगली अदरक और इसमें जो फूल आए हुए हैं आप देख सकते हैं कि एक इसको एक कली नुमा आया हुआ है एक, और उसमें ये पीले कलर के थोड़े से हल्के पीले कलर के फूल आए हुए हैं। तो हमने जैसे पाया है, हम यूट्यूब या गूगल में सर्च करते रहते हैं, तो हमने पाया कि अदरक में ये जंगली अदरक में भी दो तीन किस्म पाई जाती है, जिसमें कहीं लाल सफ़ेद फूल वाला या लाल फूल वाला भी, या कहीं ज़मीन में फूल वाले भी हमने ऐसे देखे हैं। और सभी का दावा होता है कि यह असली जंगली अदरक है, यह असली जंगली अदरक है। लेकिन दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि यह भी जंगली अदरक ही है और इसमें जो विविध प्रकार की दो तीन प्रजातियां हैं, तो हो सकता है कि वो भी जंगली अदरक हो और ये भी जंगली अदरक हो, लेकिन इसमें अदरक के वो सभी गुणधर्म होते हैं। अब जैसे कि हमने बताया कि अदरक या त्रि त्रिदोषनाशक होता है, लेकिन इस वीडियो में हम विशेषकर आपको बताएंगे जैसे कैंसर जैसी बीमारियों के लिए, जैसे कि रक्त में जो कोशिकाएं होती है कैंसर की, उसको मारने के लिए एक रक्त शोधन करके जो औषधि बनाई जाती है, रक्त शुद्धकरण करने के लिए जो भी औषधि दी जाती है, उसमें विशेषतः जंगली अदरक का प्रयोग करा जाता है, क्योंकि यह प्राकृतिक होता है पूरी तरह और कोई भी रसायन या कीटनाशक या कोई भी खाद इसको नहीं दी जाती और ये जंगलों में पाया जाता है। इसलिए मैं प्राकृतिक जो गुणधर्म है, अदरक के जितने भी गुणधर्म है इसमें टिके हुए होते हैं और बहुत अच्छे इसके गुणधर्म होते हैं और ये शरीर को कोई भी बाधा नहीं पहुंचाता, इसलिए इस अदरक का प्रयोग औषधि इसमें करा जाता है।
तो अदरक के बाकी गुणधर्म जैसे कि आपको मालूम होगा ही, ये खून को शुद्ध तो करता है, साथ साथ वात पित्त कफ को भी नष्ट करता है। उसी प्रकार जिन लोगों का हार्ट का या फिर वाल का जो ऑपरेशन हो जाता है या जिनका ब्लड या तो गाढ़ा हो जाता है, उनका ब्लड पतला करने के लिए भी अदरक का सेवन किया जा सकता है। बहुत सारी औषधियों में इसका सेवन किया भी जाता है और भारतवर्ष में तो अक्सर मसालों में अदरक खाया भी जाता है। तो हम सिर्फ आपको यह जो वीडियो लेकर आए थे कि आपको जंगली अदरक का अच्छे से परिचय हो सके, तो आप देख सकते हैं कहीं आपके आजू बाजू जंगलों में इसे पाया या आपको मिल जाए तो आप देखें और लाकर अपने घर में या गमले में अवश्य लगाए। यह भी सीजनेबल आता है, बारिश के दिनों में उगाता है और जैसे कि यह नवंबर दिसंबर में या जनवरी तक ये इसका पौधा सूख जाएगा और नीचे इसके कंद अदरक जैसे ही निकलेगा। तो दोस्तों, यह हम और बताना चाहेंगे अदरक के बारे में आपको कि अदरक में, अदरक का आहार में या चाय में या किसी भी प्रकार आप दैनंदिन अपने इसमें खाने में इसका अगर प्रयोग करते हैं तो ब्लड से रिलेटेड बहुत सारी या कफ से रिलेटेड या वात से रिलेटेड बहुत सारी समस्या अपने ख़त्म हो जाती है। और दूसरी बात कि यह इसे एक अंग्रेजी में Ginger lily के नाम से भी पहना पहचाना जाता है। जी हाँ, जो जंगली अदरक होता है इनको Ginger lily के नाम से या Ginger lily के कुल से पहचाना जाता है, क्योंकि इसमें जैसे कि हमने आपको बताया दो चार प्रकार के फूल वाले अदरक पाए जाते हैं, इसलिए इसको Ginger lily के नाम से भी पहचाना जाता है। लेकिन यह प्राकृतिक अदरक ही है, तो इसको आप अच्छे से पहचान कर लीजिए। और हमारी वीडियो आपको कैसे लगी हमारे कमेंट बॉक्स में बताइए और हमारे वीडियो को लाइक करें और यह जानकारी अधिक से अधिक लोगों को पता चले, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर कर हमारे चैनल AAS HORTICULTURE AND NATURE को आप ज़्यादा से ज़्यादा subscribe करें और आपको हमारी पूरी वीडियोज और पूरी जानकारी जल्दी से जल्द प्राप्त हो, इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें। धन्यवाद।